हेलो दोस्तों, तो चलिए हम लोग बात करते हैं आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण एडिटोरियल के बारे में। ये आपका एडिटोरियल है सर्वोच्च न्यायालय के संवैधानिक कर्तव्य पर प्रश्नचिह्न। तो इसके बारे में हम लोग विस्तार से देखते हैं। मौलिक कर्तव्य, संवैधानिक कर्तव्य आप लोग सुनते रहते हैं ना। तो वर्तमान में बाकी देशों की तरह भारत कोविड-19 के कारण उत्पन्न हुए स्वास्थ्य संकट से जूझ रहा है। आप लोगों से हमेशा बोल रहा हूं मैं कि आपको अपनी और अपने परिवार की सुरक्षा रखनी है, क्योंकि सरकार ने आपको छोड़ दिया है। आप मरिए, जिए, कुछ भी करिए, क्योंकि सरकार इकोनॉमी पर ध्यान देने लगी है और जितनी कमी थी वो चुनाव पर ध्यान देने लगी है, क्योंकि बिहार का चुनाव आ चुका है इसलिए। ठीक है, तो आप अपनी सेफ्टी अच्छे से रखिए, कोई आपकी मदद के लिए नहीं आ रहा है। और आप देख रहे हैं दिन पर दिन हालत बिगड़ती जा रही है आपकी भारत की। 4 लाख प्लस केस हो चुके हैं। इसमें प्रवासी मजदूरों को वो सबसे अधिक समस्या का सामना करना पड़ रहा है, क्योंकि उनके पास कोई काम नहीं है, आय का कोई स्रोत नहीं है, बुनियादी आवश्यकताओं तक पहुंच नहीं है, कोरोना से सुरक्षा हेतु कोई गुणवत्ता युक्त परीक्षण सुविधाएं भी नहीं है, कोई सुरक्षात्मक उपकरण भी नहीं है और घर तक पहुंचने का कोई साधन नहीं है। इस वक्त में आप देख रहे होंगे कि सबसे बुरी हालत, बुरी तरह से मार खाए हुए हैं प्रवासी मजदूर। किसी नेता ने इनकी मदद नहीं की है, याद रखिए। जो समाज सेवी संगठन थे या फिर कोई समाज सेवी व्यक्ति था, उन्हीं लोगों ने इन्हें घर तक पहुंचाया है, जिनमें चाहे आपका अमिताभ बच्चन हो, सोनू सूद हो, ऐसे कई लोग, कई संगठन आपके काम में आए हों। किसी ने आप लोगों में से किसी भी मंत्री को या फिर किसी भी विधायक को आप लोगों ने रोड पर चलते हुए इनकी मदद करते नहीं देखा होगा, बिल्कुल नहीं, क्योंकि खुद जान की पड़ी हुई है उन्हें नेताओं को। तो नेता, उस समय के नेता और आज के नेताओं में जमीन आसमान का फर्क है। शायद आप लोग सोच रहे होंगे। देखिए, 1947 में आपका देश आजाद हुआ तो उस समय पाकिस्तान को लेकर बड़े दंगा भड़क रहे थे। तो उस समय आपने देखा होगा कि गांधी जी उस दंगों में घुस गए, मतलब उन्हें रोकने के लिए उनके बीच जा पहुंचे। और आज के नेता को देखिए आप लोग कि घर में दुमक के बैठ जाते हैं, जब तक पूरी मार काट नहीं हो जाती तब तक रोड पर भी नहीं जाते हैं। ऐसा ही आपने देखा है ना कि जनता जब तक त्राही त्राही नहीं मान गई प्रवासी मजदूर, तब तक ये घर से नहीं निकले। ऊपर से इनके ऊपर किराया लेने लगी, कई पाबंदियां लगाने लगी, पुलिस वालों से पिटवाने लगी। तो शायद भगवान, मुझे नहीं लगता है भगवान निर्णय करता है, वरना इन मजदूरों को इस तरह मरते कोई ना छोड़ता।
कोविड-19 के कारण मजदूरों के मूलभूत अधिकारों भी संकट में आ गए। प्रशासनिक कार्रवाई भी संकट की घड़ी में इनकी मदद करने में ना काफी है। इसलिए बोला जा रहा है ना काफी है क्योंकि आपने देखा है supreme court ने दखलंदाजी नहीं की है, बहुत बाद में की है जब पूरा मामला लगभग खत्म होने पर आ गया। ऐसे विकट समय में न्यायपालिका द्वारा स्थूल रूप धारण कर सब कुछ कार्यपालिका के भरोसे नहीं छोड़ा जा सकता है। न्यायपालिका द्वारा नियंत्रण एवं संतुलन सुनिश्चित किया जाना चाहिए। यह न्यायपालिका का उत्तरदायित्व है और नागरिकों के मूलभूत अधिकारों की रक्षा करे। इसकी एक पृष्ठभूमि देखते हैं। सर्वोच्च न्यायालय इस देश के नागरिकों, विशेष रूप से गरीबी रेखा के निकट या नीचे रहने वाले लोगों के मौलिक अधिकारों की रक्षा और सुरक्षा के लिए संवैधानिक रूप से निर्णायक भूमिका निभाती है। क्योंकि आप देखते हैं अगर किसी के मौलिक अधिकारों का हनन हो रहा है तो आर्टिकल 32 यानी कि अनुच्छेद 32 के तहत वो supreme court जा सकता है। आर्टिकल 226 के तहत वो सर्व यानी कि हाई कोर्ट जा सकता है अपने अधिकारों को बचाने के लिए। जब से कोरोना का प्रकोप भारत में आया है तब से सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालयों में जनहित याचिकाओं यानी कि PIL की भरमार हो गई है, जिसमें इस संकट में से निपटने हेतु विभिन्न उपायों की मांग की जा रही है। PIL का सीधा सा मतलब है कि आपके क्षेत्र में किसी का हनन हो रहा है, किसी के अधिकारों को हनन हो रहा है, किसी पर अत्याचार हो रहा है, तो आप लोग भी PIL दायर कर सकते हैं, ठीक है, उसके पक्ष में। कोविड-19 महामारी के कारण देशव्यापी लॉकडाउन की घोषणा 4 घंटे से कम समय में के पूर्व नोटिस के साथ की गई। एक बात आप लोगों को समझ में आई है यार कि आप सोचिए कि 4 घंटे में आदमी क्या क्या कर लेगा। 4 घंटे बाद पूरा सब पूरी तरह से ठप कर दिया गया है, ना घर पर पहुंचने का मौका दिया गया। मेरा मानना है पर्सनल, अब किसी का मानना हो या नहीं, अपनी अपनी राय हो सकती है, लेकिन मैं कहता हूं कि अगर लोगों को घर भेज दिया जाता तो शायद इतनी प्रॉब्लम ना होती। 200-250 ये मजदूर मर चुके हैं जो आपके सामने, इनकी मौत ना होती। और सबसे बड़ी त्रासदी जो इन्होंने झेली है मजदूरों ने, अब सोचिए आपकी एक बेटी अपने बाप को साइकिल पर 1200 किलोमीटर बैठा के ले जाती है, बीमार बाप को, 12 से 15 साल की लड़की। इससे बुरी स्थिति हमारे देश की हो सकती है। एक तरफ आप बेटी बचाने की, बेटी पढ़ाने की बात की जा रही है, दूसरी तरफ बेटियों के साथ इस तरह का क्रूरता हो सकती है। मतलब खुद सोचिए 12-15 साल की बेटी क्या मतलब कैसे गई होगी, रूह कांप जाती है 1200 किलोमीटर सुनकर। तो समय देना चाहिए था सरकार को कि सब लोग घर पहुंच जाते, तो शायद हमें लगता है कि अभी तक हम लोग कोरोना पर जीत भी पा लेते।
इससे देश में अभूतपूर्व मानवीय संकट पैदा हो गए। वे लोग जिनके पास ना तो घर था ना ही सुरक्षित रहने की जगह थी, वे सभी प्रवासी मजदूर बेरोजगार हो गए, क्योंकि लॉकडाउन के कारण शहरी क्षेत्रों में काम बंद हो गए। इसके बाद स्थिति और बदतर हो गई जब केंद्र सरकार ने लॉकडाउन के शुरुआती समय में सभी ट्रेन व बसों को रद्द कर दिया। ऐसे में प्रवासियों के पास पैदल ही अपने घर की ओर जाने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचा। supreme court की असफलताएं नीचे दी गई हैं। एक बात आप समझिए कि कई लोगों के दिमाग में आता है कि सर वो कोरोना फैलता है इसकी वजह से अगर उन्हें घर भेजा जाता, क्या अब नहीं फैल रहा होगा? अब तो केस और बढ़ चुके हैं, अब नहीं फैल रहा होगा। शुरू में क्या था कि जो विदेश गए हुए थे, जो मतलब विदेशी लोगों के संपर्क में आए हुए थे, उन्हीं के पास कोरोना पॉजिटिव था। लेकिन रहते रहते मजदूरों में भी, आपने अभी कुछ दिन पहले रिपोर्ट आई है कि जो मजदूर जा रहे हैं उनमें से 4 में से 1 कोरोना पॉजिटिव पाया जा रहा है। समझ में आया आपको कि उस समय केवल आपके अंदर बीमारी थी, सब में फैली नहीं थी। लेकिन अभी भी तो वही काम किया गया है। अगर ये 2-3 महीने पहले करते थे शुरू में तो करना वही था, लेकिन बढ़ते ना केस। अब आपके ग्रामीण क्षेत्र में स्थानीय मतलब निचले तबके पर भी देखने जाने लगे हैं। अलग आलोक श्रीवास्तव बनाम भारत संघ केस, प्रवासी श्रमिकों की दुर्दशा पर दायर की गई जनहित याचिका पर सुनवाई करते हुए सर्वोच्च न्यायालय ने सॉलिसिटर जनरल की रिपोर्ट पर विचार किया। न्यायालय के समक्ष सॉलिसिटर जनरल का बयान था कि 31 मार्च तक कोई भी प्रवासी व्यक्ति अपने घर, कस्बों या गांव तक पहुंचने की कोशिश में सड़कों पर नहीं निकला था। शहरों में काम करने वाले मजदूरों का प्रवासन फर्जी खबर जैसे लॉकडाउन 3 महीने से अधिक समय तक जारी रहेगी द्वारा पैदा की गई अफवाह से उत्पन्न हुआ था। चूंकि उस समय देश में कोरोना केस भी न्यूनतम स्थिति में थे। इस आधार पर supreme court ने 31 मार्च तक कोविड-19 का मुकाबला करने के लिए भारत संघ द्वारा उठाए गए कदमों पर संतोष भी व्यक्त किया था। विडंबना यह थी कि भले ही उस समय कोरोना वायरस मामलों की संख्या केवल कुछ सौ थी, लेकिन देश के लाखों गरीब व बेरोजगार प्रवासी श्रमिक अपने घर को वापस नहीं जा पाए और तंग क्वार्टर में रहने को विवश हुए। गरीब प्रवासियों में संक्रमण का खतरा भी अधिक हो गया। इसके अलावा सरकार के बयान को भी स्पष्ट रूप से तथ्यों के विपरीत दिखाया गया। आधुनिक भारत में सबसे सख्त लॉकडाउन में, जो आपका भारत है, जितना सख्त लॉकडाउन आपके भारत में हुआ है उतना किसी भी देश में नहीं हुआ है। अगर इसका अच्छे से पालन हो जाता तो आप सोचिए अभी तक हम लोग मुक्ति पा लेते कोरोना वायरस से।
केंद्र ने कई निर्देश जारी किए, परंतु इन दिशा निर्देशों को पूरा करने की जिम्मेदारी राज्यों पर छोड़ दिया गया। लेकिन प्रवासी मजदूरों का मुद्दा स्वाभाविक रूप से एक अंतर्राज्यीय मुद्दा है। राज्यों के इससे आंतरिक रूप से और साथ ही अंतर्राज्यों दोनों से निपटना पड़ा। इसके द्वारा मुद्दा यह भी है कि प्रवासी श्रमिकों की वापसी के लिए सुरक्षित परिवहन की गारंटी कौन देगा? इस मंदी में कौन उन्हें अनुदान या भत्ता या उनके स्वास्थ्य की देखभाल करेगा? कौन भोजन तथा अन्य सभी जरूरतों की देखभाल करेगा? नौकरी के नुकसान की भरपाई कौन करेगा? उनकी नियमित जांच कौन कराएगा? इसमें मैंने कई लोग सोशल मीडिया पर देखा है कि कई लोग भाषण फैल रहे थे, दे रहे थे कि वो मजदूरों को खाने की व्यवस्था मिल रही है। यही तो मुझे लगता है कि इंसानियत खत्म हो गई। तुम एसी में बोलकर बैठकर बोल रहे हैं, भाषण पेल रहे हैं कि वहाँ सुविधा थी सब खाने की। आपने कई इंटरव्यू देखे होंगे, कितना खाने की व्यवस्था थी, क्या स्थिति थी। आप सोचिए, आपको घर में अगर खाना मिल रहा है तो आप घर से क्यों निकलेंगे? नहीं निकलेंगे ना। तो स्थिति भयंकर थी। कभी अपने आप को उस जगह रख कर देखिए, उनकी जगह। कभी मैं नहीं गलत नहीं सोच रहा हूँ, लेकिन कभी आपकी माँ बेटी जिसने भी आपको जन्म दिया है, कभी रोड पर दिया है जन्म? उस माँ ने जन्म दिया है और फिर उसके बाद चलने लगी है। एक भयानक स्थिति, इससे दुर्दशा क्या हो सकती है देश में कि एक माँ को जन्म रोड पर देना पड़ रहा है चलते चलते बच्चे को। आप लोगों ने भयानक स्थिति देख ली। इसके बाद मुंह मत खोलिए। अगर आपके अंदर इंसानियत नहीं है तो मत खोलिए मुंह, चुपचाप बैठ जाइए, क्योंकि मालूम है कि आप बोल कुछ भी नहीं सकते ना कुछ उखाड़ सकते हैं जिंदगी में, क्योंकि आपको जीना है, फिर चाहे वो मुर्दा बनकर जिए या कोई सांस बिना सांस के जिए, जीने से मतलब है अपने मतलब के लिए। supreme court की विफलता मई के प्रारंभ तक लाखों श्रमिकों के बड़े पैमाने पर प्रवासन के परिणाम में सामने आई है। ये मजदूर पिछले 6 सप्ताह के लिए लगभग अभी अव्यवस्थित परिस्थितियों में से असंतुष्ट होने के कारण तंग आ गए थे। देश जब कोरोना संक्रमण 50,000 के आंकड़ों को भी पार कर गया था, वो बड़ी संख्या में प्रवासी श्रमिक भी संक्रमित हो गए थे। इस समय भी सरकार ने प्रारंभ में पैदल या ट्रकों द्वारा यात्रा करने वाले प्रवासी मजदूरों को रोकने की कोशिश की थी, परंतु बाद में सरकार ने स्वयं ही बस और ट्रेनों द्वारा उन्हें घर वापस भेजने के लिए सहमत हो गई। यही सहमति अगर शुरू में आप सरकार दिखाती थी तो शायद इतनी भयानक स्थिति में देखने को नहीं मिलती। इसी बीच 15 मई को supreme court के 3 जजों की पीठ ने प्रवासी मजदूरों से संबंधित उस जनहित याचिका को खारिज कर दिया जिसे सभी जिला मजिस्ट्रेट मजिस्ट्रेटों से तत्काल दिशा निर्देश की मांग की गई थी कि वे सड़कों पर चल रही प्रवासी कामगारों की पहचान करें, उन्हें उचित भोजन और आश्रय की सुविधा प्रदान करें। इसके साथ ही उन्हें निःशुल्क घर भेजने की व्यवस्था की जाए। परंतु इस जनहित याचिका को यह कहकर खारिज कर दिया गया कि राज्य सरकार की जिम्मेदारी, यानी कि आपके supreme court और न्यायालय ने भी अपना पल्ला झाड़ दिया। इस संदर्भ में मुख्य न्यायाधीश का बयान व्यथित कर देने वाला था, जिनके अनुसार जब तक प्रवासी श्रमिकों को भोजन उपलब्ध कराया जाता है तब तक उन्हें मजदूरी का भुगतान करने की आवश्यकता नहीं है। ये सोच रहे हैं, मतलब ऐसा लगता है कि सरकार से पूछने के बाद ये निर्णय दे रहे हो, यानी कि बयान दे रहे हो। यह उसी सर्वोच्च न्यायालय का निर्णय था जिसने सर्वोच्च न्यायालय के संविधान के अनुच्छेद 21 की व्याख्या की थी, जिसने कहा था कि संविधान प्रत्येक व्यक्ति को गरिमापूर्ण जीवन जीने का अधिकार देता है। अनुचित अभिरुचि नागरिकों के मौलिक अधिकारों के उल्लंघन का, विशेष रूप से प्रवासी मजदूरों के अधिकारों का उल्लंघन का मौजूदा सबूतों के बावजूद supreme court याचिकाओं को स्वीकार करने से इनकार कर रहा है या फिर उन याचिकाओं को स्थगित कर रहा है जो supreme court के हक को हस्तक्षेप करने के लिए कह रहे हैं। सर्वोच्च न्यायालय ने कहा है कि प्रवासी मजदूरों की स्थिति नीतिगत विषय और हम इसके न्यायिक हस्तक्षेप नहीं कर सकते। कोर्ट का कहना है कि सरकार वर्तमान स्थिति की सर्वश्रेष्ठ न्यायाधीश है। इन विचारों से ऐसा प्रतीत होता है कि supreme court ने मौलिक अधिकारों की रक्षा की अपनी प्राथमिक जिम्मेदारी को छोड़ दिया है, विशेष रूप से उन लोगों के लिए जो सबसे कमजोर थे। परंतु ऐसे कई निर्णय हैं जहां सर्वोच्च न्यायालय ने नीतिगत मामलों को अपने दायरे में ही माना है। यही नहीं, इन मामलों में न्यायालय ने नीतियां बनाई हैं और राज्यों को उन्हें लागू करने के लिए भी कहा है, जैसे कार्यस्थल में यौन उत्पीड़न पर दिशा निर्देश, भोजन का अधिकार, पर्यावरण संरक्षण की नीतियां। जनहित याचिका। जनहित याचिका यानी कि PIL एक विशिष्ट साधन है जिसे गरीबों, दलितों और कमजोर वर्गों के अधिकारों की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए बनाया गया है। इसके तहत कोई भी व्यक्ति पीड़ित व्यक्ति की ओर से उचित दिशा निर्देश प्राप्त कर सकता है। PIL वास्तव में अदालत और सभी पक्षों के बीच एक सहयोगी प्रयास है, जहां हर कोई समस्या के समाधान की मांग करने के लिए एक साथ आ सकता है। आपका उच्च न्यायालय की अगर भूमिका की बात करें हम लोग, तो प्रवासी मजदूरों के मुद्दे पर कुछ उच्च न्यायालयों द्वारा महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जा रही है। भले ही सरकार इन्हें इस आधार पर हतोत्साहित करने की कोशिश की जा रही है हो कि उच्चतम न्यायालय हस्तक्षेप नहीं कर रहा है, तो उच्च न्यायालय को ऐसा करने की आवश्यकता नहीं। यानी कि सरकार कह रही है कि जब आपका बाप यानी कि supreme court हस्तक्षेप नहीं कर रहा है तो बेटे को कोई अधिकार नहीं है, यानी कि हाई कोर्ट को अधिकार नहीं है। परंतु इसके बावजूद चार उच्च न्यायालयों जैसे कर्नाटक, मद्रास, आंध्र प्रदेश, गुजरात ने प्रवासी मजदूरों के अधिकारों के बारे में सवाल पूछना शुरू कर दिया। यह आपातकाल के दौरान उत्पन्न स्थिति की पुनरावृत्ति है, जब उच्च न्यायालयों ने अधिकारों के अतिक्रमण के विरुद्ध साहसपूर्वक कदम उठाया था, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय द्वारा अंततः इसे खारिज कर दिया गया था। इसके अलावा मद्रास उच्च न्यायालय ने मीडिया के खिलाफ आपराधिक मानहानि के मामले को यह कहकर खारिज कर दिया कि लोकतंत्र को इस तरह से नहीं दबाया जा सकता। इसके विपरीत सॉलिसिटर जनरल के तर्कहीन दावे, जिसमें कहा गया है कि श्रमिकों का पलायन फर्जी समाचारों के कारण था, के लिए supreme court ने माना कि मीडिया हाउसों को और जिम्मेदारी से रिपोर्ट करने की सलाह दी जानी चाहिए। आगे की राय क्या हो सकती है इसमें? तो न्यायालय के पास अनुच्छेद 142 के तहत भारत के संविधान द्वारा प्रदत्त शक्ति है, जिसके तहत पूर्व न्याय हेतु न्यायालय कोई भी उपाय कर सकती है, परंतु supreme court द्वारा लाचारी का प्रदर्शन कर रहे न्यायालय के आदर्श वाक्य फैतो धर्म स्थितो जायाय के साथ न्याय नहीं करता है। ऐसे समय में उच्च न्यायालय तर्कसंगतता, साहस और दयालुता का भाव लिए सामने तो आते हैं, परंतु अब यह ऐसा समय है जब सर्वोच्च न्यायालय को सरकार की बातों से सहमत होने के बजाय विपत्ति की स्थिति में हस्तक्षेप करना चाहिए, क्योंकि भारतीय लोकतंत्र और कानून का अस्तित्व विशेष रूप से कोविड-19 महामारी के समय संवैधानिक दायित्वों को पूरा करने वाले न्यायालय पर निर्भर करता है। तो आप सभी जानते हैं कि हम लोग सबसे ज्यादा भरोसा न्यायालय पर ही करते हैं। अगर इससे भरोसा हट गया तो आप समझ सकते हैं स्थिति क्या हो सकती है, क्योंकि नेताओं पर हम लोग भरोसा नहीं करते हैं कभी भी, आपने देखा होगा। प्रवासी मजदूरों का संकट आज भी जारी है। रेलवे स्टेशनों और विभिन्न राज्य की सीमा पर लाखों लोग फंसे हुए हैं। ऐसे में supreme court में हस्तक्षेप करके यह सुनिश्चित करना चाहिए कि केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा पर्याप्त परिवहन, भोजन और आश्रय की तुरंत व्यवस्था प्रदान की जाए। इससे आप लोगों को एक समझ में तो आ गया वो कोरोना महामारी की वजह से एक तो सरकार की कमियां आपको दिखने लगी हैं, और दूसरा कि कोई भी आपदा हो, फिर चाहे कोई मानवीय आपदा हो, फिर चाहे कोई प्राकृतिक आपदा हो, दोनों में पिसता है मजदूर, यानी कि जो गरीब तबका है, इसी को भुगतना पड़ता है, तो इन्हीं की स्थिति खस्ता हो जाती है। तो अब क्या कर सकते हैं? आपके देश की हालत यह है कि 1947 से आज तक एक ही मुद्दा तो चल रहा है, गरीबी हटाओ, गरीबों के लिए रोजगार, ये करेंगे वो करेंगे, आज तक हुआ है। इसी पर रोटी सिकती आ रही है, हो सकता है इसी पर आगे भी सिकती रहे। चलिए ठीक है आप।